Hello friend, welcome to my channel exam store. मैं आपका दोस्त सुधाकर चौरसिया आपको अपने चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। किसी कारणवश ये लाइव नहीं चल पा रहा है, वरना मैं आज आप लोगों को लाइव पढ़ाने वाला हूं। ये भारतीय इतिहास, जिन लोगों को लगे कि मैं DELHI saltanat में काफ़ी क्वेश्चन कर सकता हूं तो उन लोगों के लिए पचास क्वेश्चन चैलेंज है, वो करके दिखाएं। अगर कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं कर पाते हो तो दोबारा पढ़ के आएँ। मेरा चैनल एग्जाम स्टोर, अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं, श्री गणेशाय नमः करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके ऊपर स्क्रीन पे ये रहा। 1206 ईस्वी से 1290 ईस्वी तक उत्तरी भारत के शासन करने वाले सुल्तानों के लिए सबसे उचित संज्ञा होगी। फर्स्ट ऑप्शन रहे आपके स्क्रीन पे गुलाम, बी शमसी, सी मामलुक और डी इल्बरी। आपको इसका आंसर जवाब देना है। 1206 ईस्वी से 1290 ईस्वी तक उत्तरी भारत में शासन करने वाले सुल्तानों के लिए सबसे उचित संज्ञा होगी। तो आपके अगर जवाब सी ऑप्शन है मामलुक तो बिल्कुल सही जवाब है, इसका आंसर होगा मामलुक। ओके, तो पहले का C option is correct answer. अब हम लोग पढ़ते हैं, DELHI saltanat का प्रथम वैधानिक सुल्तान था। ऑप्शन ए है कुतुबुद्दीन ऐबक, बी है इल्तुतमिश, सी है बलबन और डी है अलाउद्दीन खिलजी। तो इसका हो जाएगा बी ऑप्शन इल्तुतमिश। कौन सा हो जाएगा सेकंड ऑप्शन का? अगर बी ऑप्शन आप बता रहे हो तो बिल्कुल सही बता रहे हो, इल्तुतमिश आपका करेक्ट आंसर है। थर्ड क्वेश्चन देखिए, DELHI के सुल्तानों में किसे लाख वक्स के रूप में जाना जाता है, यानी लाखों का दान करता था वो कौन था? थर्ड का कौन सा आंसर हो जाएगा? अगर आप कुतुबुद्दीन ऐबक मार रहे हैं तो बिल्कुल सही जवाब है आपका, कुतुबुद्दीन ऐबक होगा थर्ड आंसर। थर्ड क्वेश्चन का फर्स्ट ऑप्शन। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ थी आप बता सकते हैं? क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पे। फर्स्ट ऑप्शन है DELHI, सेकंड है लाहौर, थर्ड है आगरा और फोर्थ है जौनपुर। तो बताइए कौन सा होगा कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी फोर्थ नंबर का? तो फोर्थ नंबर का बी ऑप्शन सही है। अगर आप लाहौर मार रहे हैं तो लाहौर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब हम लोग पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ का, निम्नलिखित में से कौन सही सुलेमित नहीं है? तो इसमें से आपको बताना है कौन सही सुलेमित नहीं है। कुतुबुद्दीन ऐबक जो है कुतुबी वंश का है, इल्तुतमिश शमसी वंश का है, गयासुद्दीन तुगलक तुगलक वंश का है और रजिया सुल्तान बलबनी वंश का है। तो इसमें से कौन सा सही सुलेमित नहीं है? फिफ्थ क्वेश्चन है, आप बताइए। तो इसका डी ऑप्शन जो है रजिया सुल्तान वो बलबनी वंश की नहीं थी। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? D option is the correct answer हो जाएगा। सिक्स क्वेश्चन देखिए, इल्तुतमिश गद्दी पर बैठा कौन सा? 1210 ईस्वी, 1211 ईस्वी, 1206 ईस्वी या 1230 ईस्वी। तो सिक्स का आंसर कौन सा हो जाएगा? सिक्स का आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। अगर बी ऑप्शन आप बता रहे हैं तो बिल्कुल सही जवाब है आपका, 1211 ईस्वी में इल्तुतमिश गद्दी पर बैठा है। सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस सुल्तान की मृत्यु चौगान खेलते समय हो गई? तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप सभी लोग इसका जवाब दे सकते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बलबन और रजिया।
तो कौन चौगान खेलते समय गिरकर वो मृत्यु हो गई थी? तो इसका ऑप्शन कौन सा होगा? इसका ऑप्शन अगर आप कुतुबुद्दीन ऐबक मार रहे हैं तो बिल्कुल सही जवाब है आपका। कुतुबुद्दीन ऐबक जो है चौगान खेलते समय घोड़े से गिरकर इनकी मौत हो गई थी। एट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस सुल्तान के कोई सिक्के प्राप्त नहीं हुए हैं? फर्स्ट ऑप्शन है कुतुबुद्दीन ऐबक, बी है इल्तुतमिश, सी है जलालुद्दीन खिलजी एंड डी ऑप्शन है मुबारक शाह। तो कौन सा आंसर होगा जिसने अभी अपने मतलब सुल्तान के कोई सिक्के नहीं प्राप्त हुए हैं? क्वेश्चन नंबर एट बताइए इसके आंसर कौन से हो सकते हैं? अगर आप कुतुबुद्दीन ऐबक बता रहे हैं तो बिल्कुल सही जवाब है आपका, A option is right option. हम नाइन्थ क्वेश्चन देखिए, इल्तुतमिश गद्दी पर बैठने के पूर्व कहाँ का सूबेदार था? इल्तुतमिश गद्दी पर बैठने के पूर्व कहाँ का सूबेदार था? ऑप्शन आपके ये रहे सिंध, बदायूं, बदखसा और लाहौर। नाइन्थ क्वेश्चन का अगर आप बदायूं लगा रहे हैं तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका, बदायूं बिल्कुल सही आंसर है। टेंथ क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित DELHI सुल्तानों को कालक्रमबद्ध कीजिए। ऑप्शन ए आपके रहे इल्तुतमिश, आराम शाह, बलबन एवं रजिया। सेकेंड ऑप्शन है आराम शाह, बलबन, इल्तुतमिश एवं रजिया। सी ऑप्शन है आराम शाह, इल्तुतमिश, रजिया एवं बलबन। ऑप्शन डी रहे बलबन, आराम शाह, इल्तुतमिश एवं रजिया। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है टेंथ नंबर का? अगर आप सी ऑप्शन बता रहे हैं आराम शाह, इल्तुतमिश, रजिया एवं बलबन तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन देखिए, इसमें मिलान करना है कॉलम फर्स्ट से कॉलम सेकंड में, इल्तुतमिश रजिया का और बलबन और कुतुबुद्दीन ऐबक का। तो आपको सही मैचिंग बताइए इसमें से कौन होगा। ए ऑप्शन रहे आपके one two three four, B option है वन थ्री टू फोर, या सी ऑप्शन है थ्री फोर टू वन, या last answer four three two one. Correct जवाब दीजिए इलेवेंथ नंबर का आपका क्वेश्चन का आंसर कौन सा हो जाएगा। अगर आप ए आंसर दे रहे हैं तो बिल्कुल सही आंसर है आपका। इल्तुतमिश बारह सौ ग्यारह ईस्वी में हुआ था, बिल्कुल सीधा सीधा सही सही आंसर है। रजिया बारह सौ छत्तीस में और बलबन बारह सौ छाछठ और कुतुबुद्दीन ऐबक बारह सौ छः ईस्वी में। ओके, अब हम लोग बारह क्वेश्चन देखते हैं। रजिया सुल्तान ने कितने वर्ष तक शासन किया? आप बता सकते हैं रजिया सुल्तान ने कितने वर्ष तक शासन किया? ऑप्शन रहे चार वर्ष, छः वर्ष, दस वर्ष और बारह वर्ष। तो बारह क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? अगर आप चार वर्ष बता रहे हैं तो बिल्कुल सही बता रहे हैं, आपका जवाब बिल्कुल सही है। चार वर्ष रजिया सुल्तान ने शासन किए थे। अब हम लोग थर्ड थर्टीन क्वेश्चन देखते हैं। इल्तुतमिश की मृत्यु तथा गयासुद्दीन बलबन के सिंहासन पर बैठने के पीछे DELHI के कितने शासकों ने शासन किया है? थर्टीन क्वेश्चन है, तो थर्टीन क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका ए, चार। कितने शासकों ने शासन किया है? तो चार ने किया है। फोर्टीन क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सुल्तान होने के पूर्व गुलाम था? आपके ऑप्शन रहे ये कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया, बलबन या आराम शाह। आपको बताना है इनमें से कौन इसके पहले सुल्तान होने से पहले गुलाम थे।
चौदह नंबर चौदह नंबर अगर आप बी ऑप्शन बता रहे हैं, एक, दो एवं चार, यानी कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश और आपका बलबन, ये लोग क्या थे? सुल्तान होने से पूर्व गुलाम थे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, मोहम्मद गोरी की मृत्यु के पश्चात उसके साम्राज्य का वास्तविक दावेदार कौन था? पंद्रह क्वेश्चन का आपको जवाब देना है। मोहम्मद गोरी की मृत्यु के पश्चात उसके साम्राज्य का वास्तविक दावेदार कौन था? तो पंद्रह क्वेश्चन का अगर आप डी ऑप्शन बता रहे हैं उक्त तीनों, तो बिल्कुल सही जवाब है। मोहम्मद गोरी की मृत्यु के पश्चात उसके साम्राज्य का वास्तविक दावेदार जो थे ताजुद्दीन यालदोज, नसरुद्दीन कुबाचा और कुतुबुद्दीन ऐबक, ये लोग तीनों लोग थे। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, इल्तुतमिश को बगदाद के खलीफा द्वारा खिलाफत कब प्राप्त हुई थी? क्वेश्चन नंबर सोलह, इल्तुतमिश को बगदाद के खलीफा द्वारा खिलाफत कब प्राप्त हुई थी? तो आपके ऑप्शन है 1226, 1229, 1230 या 1232। तो 16 का जवाब हो जाएगा बारह सौ उनतीस। अगर आप बारह सौ उनतीस दे रहे हैं तो बिल्कुल सही जवाब है आपका। सत्रह नंबर देखिए, इल्तुतमिश ने किसे अपना उत्तराधिकारी चुना था? इल्तुतमिश ने किसे अपना उत्तराधिकारी चुना था? ए ऑप्शन है आराम शाह, बी है रुकनुद्दीन फिरोज शाह, सी है बहराम शाह, डी है रजिया। तो बिल्कुल ही सिंपल सा क्वेश्चन है। सत्रह ऑप्शन, सत्रह का कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? अगर आप सत्रह का डी ऑप्शन रजिया बता रहे हैं तो बिल्कुल सही जवाब है आपका, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अठारह क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने जिल्ली, इला या ईश्वर का प्रतिबिंब की उपाधि ग्रहण की? आपके ऑप्शन है ये इल्तुतमिश, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी या मोहम्मद बिन तुगलक। तो अठारह का करेक्ट आंसर अगर आप बलबन लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही जवाब है आपका, बलबन करेक्ट आंसर है, जिन्हें सुल्तान ने जिल्ली, इला या ईश्वर का प्रतिबिंब की उपाधि ग्रहण की थी। नाइनटीन नंबर हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, सिजदा तथा पातबोश का यानी पेबोश का प्रथा किसने प्रचलन किया था? आपके ऑप्शन है इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान, बलबन या अलाउद्दीन खिलजी। आपका जवाब कौन सा आ रहा है? सी। अगर सी आ रहा है बलबन तो बिल्कुल सही जवाब है, सिजदा और पबोश की प्रथा बलबन ने स्टार्ट की थी। क्वेश्चन नंबर अब हम लोग बीस पे आ चुके हैं। निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में प्रसिद्ध चालीसा या चहलगानी का अस्तित्व आया था? आपके ऑप्शन रहे इल्तुतमिश, बलबन, रजिया सुल्तान या फिरोज तुगलक। तो बीस क्वेश्चन का आपका जवाब अगर ए ऑप्शन है तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है, इल्तुतमिश ने ही चालीसा या चहलगानी का निर्माण किया था, उसी के शासनकाल में इनका गठन हुआ था। ट्वेंटी वन क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, पहली बार मंगोलों का आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था? आपके ऑप्शन रहे इल्तुतमिश, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी या मोहम्मद बिन तुगलक। तो इक्कीस का कौन सा ऑप्शन आपका सही है? अगर आप इल्तुतमिश लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही जवाब है आपका, इल्तुतमिश के ही शासनकाल में मंगोलों का आक्रमण हुआ था पहली बार। ट्वेंटी टू क्वेश्चन देखिए, तथाकथित गुलाम वंश या मामलुक वंश का अंतिम शासक कौन था? आपके ऑप्शन रहे बहराम शाह, कैभूसरब या आराम शाह या कैकुबाद। तो गुलाम वंश या मामलुक वंश का अंतिम शासन कौन था? अगर आप बहराम शाह बता रहे हैं, बाईस का बाईस का बहराम शाह बता रहे हैं तो गलत जवाब होगा। बाईस का डी ऑप्शन सही था, कैकुकाबाद। कौन सा था? कैकुकाबाद, क्योंकि यही रहता है रजिया सुल्तान के बाद, तो आपका कैकुकाबाद बिल्कुल सही आंसर होगा। ये मुगल वंश का अंतिम शासक था। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन देखिए, रक्त एवं लौह की नीति अपनाने वाला सुल्तान कौन था? रक्त एवं लौह की नीति अपनाने वाला सुल्तान कौन था? आपके ऑप्शन है गयासुद्दीन बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज तुगलक या सिकंदर लोदी। तो तेईस का अगर आप करेक्ट ऑप्शन गयासुद्दीन बलबन बता रहे हो तो बिल्कुल सही जवाब है, जिन्होंने रक्त एवं लौह की नीति अपनाई थी। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से इल्तुतमिश के विषय में कौन सा कथन सत्य नहीं है? ये 25 क्वेश्चन का सीरीज रहेगा। आगे नेक्स्ट 25 क्वेश्चन आपको नेक्स्ट वीडियो पार्ट टू में मिलने वाला है। तो इल निम्नलिखित में से इल्तुतमिश के विषय में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो 24 क्वेश्चन का आपको जवाब देना है। फर्स्ट ऑप्शन है इल्तुतमिश DELHI का प्रथम वैधानिक सुल्तान था। सत्य नहीं है असत्य आपको बताने हैं। उसने तुर्कानी चहलगानी का गठन किया था या इल्तुतमिश की राजधानी लाहौर थी। पहली बार मंगोल आक्रमण इसी के समय हुआ था। चौबीस क्वेश्चन का आपका जवाब अगर सी ऑप्शन है इल्तुतमिश की राजधानी लाहौर थी तो बिल्कुल गल यही आंसर सही है। इल्तुतमिश की राजधानी लाहौर नहीं थी, ये गलत जवाब है, यानी चौबीस का सी ऑप्शन करेक्ट है। चांदी का टंका और तांबे का जीतल का प्रचलन किसने शुरुआत किया था? आपके ऑप्शन है इल्तुतमिश, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी या मोहम्मद बिन तुगलक। पच्चीस क्वेश्चन का ऑप्शन इल्तुतमिश, बलबन और अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, यानी चांदी का टंका और तांबे का जीतल किसने शुरुआत किया था? तो इल्तुतमिश। अगर आपका ए ऑप्शन सही है तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन देखिए, चहलगानी या चालीसा का संहार किसने किया, यानी अंत किसने किया? तो छब्बीस क्वेश्चन का आपको बताना है, रजिया सुल्तान, बलबन या जलालुद्दीन खिलजी या गयासुद्दीन तुगलक। ये लास्ट क्वेश्चन है इसका, इस वीडियो का। चहलगानी या चालीसा का संहार किसने किया था? तो इसका संहार किया था बलबन ने। बलबन ने ही चहलगानी या चालीसा का संहार किया था। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ चैनल को subscribe करिए, वीडियो को लाइक करिएगा। ऐसे ही लगातार अच्छे अच्छे वीडियो पाने के लिए प्लीज़ चैनल को subscribe करें और bell icon प्रेस करें। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all.